नशे में धुत होकर मर्सिडीज कार से रेलवे स्टेशन के पास रामझूला पर दो निर्दोष युवकों को कुचलने की आरोपी व्यवसायी रितिका और रितिका दिनेश मालू के जमानत को सत्र न्यायालय के रद्द करने के बाद राज्य सीआईडी ने रितिका मालू को गिरफ्तार कर लिया है।
सीआईडी रिपोर्ट के आधार पर कोर्ट ने रितिका की जमानत रद्द कर दी। घटना के तुरंत बाद जमानत मिल गई थी, लेकिन मामला हाई प्रोफाइल होने के बाद और पुलिस की कुछ लापरवाही सामने आने के बाद से विरोध जारी था। तहसील पुलिस ने मालू के खिलाफ शुरुआत में 25 फरवरी 2024 को धारा दो सौ उनासी के तहत 336, 338 और 427 मोटर वाहन अधिनियम की धारा एक सौ चौरासी के अपराध दर्ज किया था। इसीलिए प्रथम श्रेणी न्याय दंडाधिकारी न्यायालय ने मालू को उसी दिन जमानत दे दी थी। इसी बीच ब्लड में अल्कोहल पाए जाने पर पुलिस ने 2 मार्च को फिर धारा 304 और मोटर वाहन अधिनियम की धारा एक सौ पचासी का अपराध में शामिल किया। 30 अगस्त को मुंबई हाईकोर्ट की nagpur खंडपीठ ने इस मामले में तहसील पुलिस की ढिलाई को देखते हुए इसकी जांच राज्य सीआईडी के पास हस्तांतरित कर दी। अब सीआईडी इस मामले की जांच कर रही है। 25 फरवरी 2024 को लगभग डेढ़ बजे रात को रितिका क्लब से घर गई। उसके साथ कार में उसकी दोस्त माधुरी सारडा सह आरोपी भी थी। रितिका तेज गति से कार चला रही थी। रामझूला पुल पर पहुंचते ही कार अनियंत्रित हो गई। कार पुलिया की दीवार से टकराई। फिर कार ने दो युवक मोहम्मद हुसैन गुलाम मुस्तफ़ा और मोहम्मद आतिक मोहम्मद जिया के दो पहिया वाहन को जमकर टक्कर मारी। कार की इस टक्कर से दोनों युवक दूर जाकर गिरे और गंभीर रूप से जख्मी हो गए। इसके बाद दोनों की ही मृत्यु हो गई। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.